फ्रेंड्स, ये मैं आपके सामने सौ साल पुरानी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, क्योंकि ये पहले सब घर में दूध, घी, मट्ठा बहुत होता था। हर घर में भैंस पाली जाती थी, इसीलिए ये रेसिपी मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा बनती थी, ट्रेंड में थी। फिर क्या, चलते हैं गैस की तरफ़। आधी कटोरी को मैंने चावल भिगा दिए थे और इधर मैंने कुकर चढ़ा दिया था, उस पर एक चम्मच तेल लगा दिया, आधे छोटे चम्मच जीरा डाल दिया था। जब जीरा अच्छे से चटक गया था तो मैंने प्याज डाल दी है और एक सूखी मिर्च डाल दी है। इधर हम मसाले का घोल बना के तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्च, पानी डाल के इसका घोल बना के तैयार कर लेंगे। ये रेसिपी अगर आपने बना ली तो आप बार बार बनाएँगे। इस तरीके से मसाले का घोल बन के तैयार हो गया है। इधर हमारी प्याज अच्छे से भुन गई है। अब हम अपने घोल को डाल देंगे और इसको भी अच्छे से हल्दी मिर्च को अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि इसमें ज़्यादा मसाले की भी ज़रूरत नहीं होती, वो बहुत टेस्टी लगती है और बच्चों को तो ये खासकर पसंद आती है। पहले हर घर में बनती थी तो मैं आपको बता देती हूँ। एक कटोरी मैंने मट्ठा लिया, ये खट्टा मट्ठा है। अब इसको इस मसाले में डाल देंगे और कंटिन्यू चलाते रहेंगे, क्योंकि मट्ठा फटे ना बिल्कुल, क्योंकि अगर हम नहीं चलाएँगे तो फट जाएगा। तुरंत मैंने पानी लगा दिया। अब इसको कम से कम जब तक इसमें खौल ना आ जाए जब तक हम इसको चलाते रहेंगे। देखिए इस तरीके से कंटिन्यू बिल्कुल चलाते रहेंगे और बहुत अच्छे से खौल को आने देंगे। देखिए अब हम अपने चावल डाल देंगे जो हमने भिगा के रखे थे आधी कटोरी धुल के। देखिए इस तरीके से अब इसमें, अब इसको फिर से चलाते रहेंगे और इसमें खौल आ गया है। देखिए कम से कम दो तीन मिनट हो, हो गए थे चलाते हुए, इसलिए खौल अच्छे से आ गया। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। अब इसमें और खौल आ जाएगा। देखिए कितना अच्छा सा खौल आ गया। अब इसमें लिड लगा देंगे और दो बिसल आने तक हम पका लेंगे। पहले हमारे यहाँ मॉर्निंग में सुबह चाय नहीं पी जाई जाती थी, इस तरह की, की रेसिपियों का यूज़ होता था। दूध, मट्ठा, इस तरीके की मॉर्निंग में हम लोग ब्रेकफास्ट करते थे, देसी घी की रोटियाँ। अब तो जिसे उठो वो पहले सबसे पहले चाय माँगता है, लेकिन पहले हमारे यहाँ हेल्दी रेसिपियाँ बनती थी। देखिए इस तरीके से दो सीटी होने के बाद देखिए कितनी अच्छी मट्ठे की महरी बनके तैयार हो गई है। इसको महरी बोलते, पहले हमारे यहाँ ये मटके में बनती थी। देखिए गैस ऑन करके मैंने मटकी चढ़ा दी है कच्ची वाली हांडी। अब इसमें मैंने तेल लगा दिया, दो मिर्च डाल दी है। अब इसमें राई डाल देंगे क्योंकि हांडी का स्वाद एक अलग सा ही होता है। अब इसमें हमने जो मट्ठे की महरी बना के रखी उसको डाल दिया है, ऊपर से हरा धनिया डाल दिया। बहुत अच्छी खुशबू आ रही, पूरे घर में बिल्कुल खुशबू खुशबू आ रही है। इस तरीके की रेसिपियाँ खा के बिल्कुल दिल खुश ही हो जाता है। देखिए और ये महरी खाने में भी अच्छी थी, देखने में भी बहुत अच्छी थी और हमने हांडी में इसको फ्राई किया था तो बहुत टेस्टी बनी थी। अब इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए इसको हमने चटनी, अचार और प्याज से एंजॉय किया था। देखिए इस तरीके की रेसिपी पाकर मेरे बच्चे बहुत खुश थे, कह रहे मम्मी आपने तो आज बहुत यम्मी रेसिपी बनाई है। देखिए अगर आपने भी बना ली तो आपके बच्चे भी बार बार ये कहेंगे कि ये रेसिपी हमें मम्मी बना के खिलाइए। फिर क्या आप भी बनाइए और मुझे बना बताइए कि कैसी बनी थी। फिर आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए। Thanks for watching. फिर मिलेंगे नई रेसिपी।